क्वेश्चन है, आशापुरा माता किस वंश की कुलदेवी है? तो जो चौहान वंश है उसकी कुलदेवी है आशापुरा माता। नेक्स्ट नंबर, अलाउद्दीन खिलजी ने कितने माह तक चित्तौड़गढ़ का घेरा डाला था? तो आठ माह तक चित्तौड़गढ़ दुर्ग का घेरा डाला था अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट नंबर, भूमि की लवणीयता को दूर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो जिप्सम का प्रयोग किया जाता है भूमि की लवणीयता को दूर करने के लिए। नेक्स्ट नंबर, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया क्योंकि जो सुल्तान है जिसका नाम है हमीर देव, उसने विद्रोहियों को शरण दी थी, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान सहकारी शिक्षा एवं प्रबंध संस्थान का गठन किया गया था तो उन्नीस सौ चौरानवे में गठन किया गया था। नेक्स्ट नंबर, जैसलमेर दुर्ग का निर्माण जैसलमेर भाटी ने कब करवाया था? तो 1155 ईस्वी में करवाया था जैसल भाटी ने जैसलमेर दुर्ग का निर्माण। नेक्स्ट नंबर, निम्न में से राजस्थान के कौन से कृषि जलवायु खंड में सोयाबीन की खेती महत्वपूर्ण स्थान रखती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदानी खंड है वहाँ पर जो सोयाबीन की खेती है वह महत्वपूर्ण स्थान रखती है। नेक्स्ट नंबर, राहु घाट परियोजना किस जिले से संबंधित है? तो जो हमारा करौली जिला है उससे संबंधित है राहु घाट परियोजना। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम में उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार ग्राम पंचायत में कम से कम कितने पंच सरपंच के अलावा होने चाहिए? तो नौ पंचों की संख्या होनी चाहिए ग्राम पंचायत में राजस्थान पंचायती राज अधिनियम में उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार। नेक्स्ट नंबर, जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा, भीलवाड़ा और झालावाड़ से होकर कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? तो जो नेशनल हाईवे है बारह वह गुजरता है जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा, भीलवाड़ा और झालावाड़ से होकर।